हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम आधुनिक भारत के बहुत सारे टॉपिक कवर करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन और पूर्ण स्वराज प्रस्ताव यानी उन्नीस सौ उनतीस से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान निम्नलिखित में से किसने प्रस्ताव पारित किया कि स्वराज को सभी प्रकार के विदेशी वस्तुओं से मुक्त संपूर्ण स्वतंत्रता के रूप में परिभाषित किया जाना चाहिए? तो आंसर हो जाएगा मौलाना हसरत मोहानी। यहाँ पर व्याख्या देखते हैं। वर्ष 1921 के अहमदाबाद अधिवेशन में मौलाना हसरत मोहानी ने प्रस्तावित किया कि स्वराज को सभी प्रकार के विदेशी नियंत्रण से मुक्त संपूर्ण स्वतंत्रता या संपूर्ण स्वराज के रूप में परिभाषित किया जाना चाहिए और इसे कांग्रेस का लक्ष्य माना जाए। वर्ष 1921 में कांग्रेस के अहमदाबाद अधिवेशन के अध्यक्ष सी आर दास चुने गए थे। तो ये हम याद रखेंगे कि इन 1921 का अहमदाबाद अधिवेशन के अध्यक्ष सी आर दास थे, किंतु इनके जेल में होने के कारण इसका जो अध्यक्षता है हकीम अजमल खान ने की थी। अगला क्वेश्चन है, 1921 के अहमदाबाद अधिवेशन में निम्नलिखित नेताओं में से किसने संपूर्ण स्वराज को कांग्रेस का लक्ष्य मानने का प्रस्ताव रखा था? तो आंसर हो जाएगा हसरत मोहानी। कांग्रेस ने कब पहली बार भारत की स्वतंत्रता का प्रस्ताव पारित किया था? तो आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनतीस। कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन 1928 में ब्रिटिश सरकार को यह अल्टीमेटम दिया गया कि वह एक वर्ष में नेहरू रिपोर्ट स्वीकार कर ले या कांग्रेस द्वारा प्रारंभ किए जाने वाले जन आंदोलन का सामना करें। निर्धारित समय सीमा में सरकार द्वारा कोई निश्चित उत्तर न मिलने की स्थिति में दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में कांग्रेस का ऐतिहासिक लाहौर अधिवेशन इस जिसमें संबंधित प्रस्ताव पारित होने के बाद पंडित जवाहरलाल नेहरू ने पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित किया था। तो कौन से उसमें किया था? 1929, उनतीस में। जैसे ही 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को मध्यरात्रि का घंटा बजा, कांग्रेस अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लाहौर में रावी तट पर भारतीय स्वतंत्रता का झंडा फहराया। कांग्रेस कार्य समिति द्वारा 2 जनवरी 1930 की अपनी बैठक में यह निर्णय लिया गया और 26 जनवरी उन्नीस उन्नीस सौ तीस का दिन पूर्ण स्वराज दिवस के रूप में मनाया जाएगा तथा 26 जनवरी को प्रत्येक पूर्ण स्वाधीनता दिवस के रूप में। तो यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो बहुत महत्वपूर्ण है, जैसे तिरंगा कब फहराया गया था, कौन सी नदी तट पर और कब इसको पूर्ण स्वराज दिवस मनाया जाएगा और प्रत्येक वर्ष कब इसको मनाया गया। तो ये सारे महत्वपूर्ण फैक्ट हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं अक्सर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया था, तो आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनतीस।
निम्नलिखित में से किस एक ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी जिसमें पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया था? तो ये आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में कांग्रेस का पूर्ण लक्ष्य स्वराज किसके द्वारा घोषित किया गया था? जवाहरलाल लाल नेहरू। अगला क्वेश्चन है, इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को अर्धरात्रि में भारतीय राष्ट्र ध्वज को किसने फहराया था? तो आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता का नव गृहीत तिरंगा पहली बार कब लहराया गया था? तो आंसर हो जाएगा इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित अधिवेशनों में से किस एक की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने सर्वप्रथम की थी? तो लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस। अगले व्याख्या देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी। इसी अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था तथा 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस का निश्चित मनाने का निश्चित किया गया। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस इतिहास में इसलिए प्रसिद्ध है क्योंकि कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग का एक संकल्प पारित किया था। तो केवल एक यहाँ पर सही हो जाएगा। व्याख्या देखते हैं, जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर के रावी तट पर कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन आयोजित किया गया। इस अधिवेशन में ऐतिहासिक पूर्ण स्वराज की मांग का संकल्प पारित किया गया और वर्ष 1930 की 26 जनवरी को प्रथम स्वाधीनता दिवस मनाया गया तथा उस वर्ष के प्रति वर्ष मतलब 1930 की 26 जनवरी को से लेके हर साल यानी 26 जनवरी को स्वाधीनता दिवस मनाया जाने लगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्वतंत्रता आंदोलन के इतिहास में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन इसलिए महत्वपूर्ण था क्योंकि क्योंकि इसमें जो है पूर्ण स्वराज प्राप्ति का जो है लक्ष्य निर्धारित किया गया था। तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, निम्नलिखित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशनों में से किसने कांग्रेस का पूर्ण स्वराज घोषित किया था? तो लाहौर अधिवेशन, ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कांग्रेस के पूर्ण स्वराज की घोषणा सबसे पहले कहाँ हुई, कहाँ की थी? तो लाहौर अधिवेशन। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस के अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल लाल नेहरू। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पारित संकल्प में शामिल नहीं था? तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा, अस्पृश्यता उन्मूलन।
यहाँ पर देखते हैं लाहौर कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को घोषित संकल्प में स्पष्ट किया गया था। अब क्या क्या स्पष्ट किया था यहाँ पर देखते हैं। गोलमेज सम्मेलन में कोई लाभ नहीं है। नेहरू कमेटी की डोमिनियन राज्य के दर्जे की योजना समाप्त की जाती है। शब्द स्वराज का अर्थ है पूर्ण स्वतंत्रता। अखिल भारतीय कांग्रेस जब उचित समझेगी नागरिक अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करेगी। संकल्पना में अस्पृश्यता उन्मूलन का कोई उल्लेख नहीं था। गोलमेज सम्मेलन से संबंधित नीति को ही भारतीय विदेश नीति के रूप में माना जा सकता है, क्योंकि ब्रिटिश शासन में शेष विश्व से संबंधित नीति का निर्धारण ब्रिटिश सरकार ही करती थी। वैसे 1921 के कांग्रेस अधिवेशन में सर्वप्रथम यह संकल्प व्यक्त किया गया कि भारत की एक विदेश नीति होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, पूर्ण स्वराज संकल्पना को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में प्रस्तुत किया था तो जे एल नेहरू ने। अगला क्वेश्चन है, किस कांग्रेस किस कांग्रेस सत्र में कार्यकारिणी कमेटी को सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने का अधिकार दिया गया था? तो आंसर हो जाएगा लाहौर सत्र। तो अब यहाँ से ये जो प्रश्न है सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित प्रश्न चलेंगे। तो ये पहला इसका प्रश्न था जिसमें हमने देखा था कि इसका सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने का अधिकार जो है लाहौर सत्र से शुरू किया गया था। यहाँ पर व्याख्या देखते हैं। उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर कांग्रेस अधिवेशन में कांग्रेस कार्यकारिणी की सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का अधिकार दिया गया। फरवरी 1930 में साबरमती आश्रम में हुए कांग्रेस कार्यकारिणी की दूसरी बैठक में महात्मा गांधी को इस आंदोलन का नेतृत्व सौंपा गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दांडी यात्रा के साथ निम्नलिखित में से क्या आरंभ हुआ था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ था। सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। व्याख्या देखते हैं, महात्मा गांधी ने बाईस सॉरी बारह मार्च 1930 को अपना प्रसिद्ध दांडी मार्च शुरू किया था। उन्होंने साबरमती आश्रम से 78, तो 78 को याद रखेंगे क्योंकि एग्जाम में ये पूछा जाता है कि कितने लोग साथ में थे। साथियों के साथ सत्याग्रह के लिए कूच किया और दिन भी याद रखेंगे कि कितने दिन की यात्रा की। तो 24 दिनों की लंबी यात्रा करने के बाद उन्होंने 6 अप्रैल 1930 को दांडी में सांकेतिक रूप से नमक कानून भंग किया था और इस प्रकार नमक कानून तोड़कर उन्होंने औपचारिक रूप से सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन गांधी जी के नेतृत्व में पूरे देश में फैल गया। तमिलनाडु, अब यहाँ से महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है कि तमिलनाडु में गांधीवादी नेता सी राजगोपालाचारी ने तिरुनेनगोड आश्रम से त्रिचलापल्ली के वेदारण्यम तक नमक यात्रा की थी। तो यहाँ से महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है और नया, तो इसको याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन, दांडी यात्रा की गई थी तो 1930 में, डी ऑप्शन सही है। अगला देखते हैं, सविनय अवज्ञा आंदोलन के रूप में गांधी जी ने दांडी मार्च प्रारंभ किया था तो बारह मार्च 1930।
अगला क्वेश्चन है, गांधी जी ने दांडी यात्रा आरंभ की थी, तो ये यात्रा की थी साबरमती आश्रम से। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रांतों में से किस प्रांत के सत्याग्रहियों की संख्या महात्मा गांधी के दांडी कूच में सर्वाधिक थी? तो गुजरात के, क्योंकि दांडी जो है वो गुजरात में ही है, तो जो लोग हैं वो गुजरात के सबसे ज़्यादा होंगे। अब यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण बात है कि 12 मार्च 1930 को महात्मा गांधी ने दांडी गुजरात के समुद्र तट पर कानून का उल्लंघन करके सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रारंभ किया। उद्देश्य से अपने साबरमती आश्रम अहमदाबाद से 78 चुने हुए साथियों के साथ सत्याग्रह के लिए कूच किया। महात्मा गांधी को समर्पित वेबसाइट जो है W W dot M K Gandhi dot O R G पर सभी 78 सत्याग्रहियों की सूची नाम सहित उपलब्ध है। अगर जिसको देखना है तो वो इस वेबसाइट पर जाके इनको चेक कर सकता है, यहाँ पर उल्लेख इनका किया गया है। साथ ही अब यहाँ पर देखते हैं कि कौन-कौन से इस वेबसाइट में पूरे नाम देखे जा सकते हैं, जिसमें बताया कि गुजरात से इकतीस, महाराष्ट्र से तेरह, उत्तर प्रदेश से आठ, कच्छ से छः, केरल से चार। तो ये सारे हैं, आप इसको डिटेल में देख सकते हैं, यहाँ पर पढ़ सकते हैं। आगे क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने गांधी जी के नमक आंदोलन में भाग लिया था? तो यहाँ पर सभी महिलाओं ने लिया था, सरोजिनी नायडू, राजकुमारी अमृत कौर और कमला देवी चट्टोपाध्याय ने, सभी ने यहाँ पर लिया था। तो यही पर है कि महिलाओं ने लिया था। और आगे बढ़ जाते हैं, निम्नलिखित में से किस आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी सबसे अधिक सब सर्वाधिक मानी जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा नमक सत्याग्रह। महात्मा गांधी की 12 मार्च 1930 को नमक सत्याग्रह की शुरुआत की। इसने अपने 78 अनुयायियों के साथ उन्होंने दांडी मार्च की यात्रा की तथा 24 दिन की लंबी यात्रा के पश्चात 6 अप्रैल 1930 को दांडी में सांकेतिक रूप से नमक कानून को तोड़ा। यहीं से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई। इस आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी सर्वाधिक मानी गई। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने 1930 में सविनय आंदोलन आरंभ किया था, तो दांडी से। व्याख्या देखते हैं यहाँ पर, वही सब कुछ दिए। 78 साथी थे, चौ-, 24 दिनों के लगभग इन्होंने 390 किलोमीटर की यात्रा कर दांडी गुजरात के नवसारी जिले में स्थित है पहुंचे, जहां 6 अप्रैल 1930 को उन्होंने नमक कानून भंग कर सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ किया था। अगला क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ था तो दांडी मार्च के बाद दांडी मार्च शुरू किया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा नमक तोड़ने के लिए, बी ऑप्शन सही है। ऐतिहासिक दांडी मार्च का संबंध है नमक कानून को तोड़ने, तोड़ने से। अगला क्वेश्चन है, सबसे पहले कौन सी घटना घटी थी? तो यहाँ पर जो है साइमन कमीशन सबसे पहले आया था, साइमन कमीशन सबसे पहले। उसके बाद भारत छोड़ो आंदोलन तो वन 1942 में आया था, तो ये सबसे बाद में आएगा। फिर उसके बाद दांडी मार्च, फिर आएगा गांधी इरविन समझौता और फिर भारत छोड़ो आंदोलन। तो फिलहाल यहाँ पर जो है साइमन कमीशन सबसे पहले आया था। यहाँ पर देख लेते हैं, सन देख लेते हैं। दांडी मार्च हुआ था 12 मार्च 1930, भारत छोड़ो आंदोलन अगस्त 1942, साइमन कमीशन 3 फरवरी 1929, गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय इतिहास में अप्रैल 1930 की तिथि मानी जाती है। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी और दांडी मार्च हेतु। यहाँ पर व्याख्या देखते हैं, 6 अप्रैल 1930 को महात्मा गांधी ने दांडी में एक मुट्ठी हाथ में लेकर सिविल ना नफरमानी आंदोलन यानी सविनय अवज्ञा आंदोलन का श्री गणेश किया। सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी के इस अभियान की तुलना नेपोलियन के एल्बा से पेरिस की ओर किए जाने वाले अभियान से की थी। एक अंग्रेजी समाचार संवाददाता ने खिल्ली उड़ाई, कहा कि क्या सम्राट को एक केतली में पानी उबालने से हराया जा सकता है? इसके उत्तर में गांधी जी ने कहा था कि गांधी महोदय समुद्री जल को तब तक उबाल सकते हैं जब तक कि डोमिनियन स्टेट नहीं मिल जाता। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ए और आर कथन दिए गए हैं, उनकी देखना व्याख्या सही है या फिर दोनों सही है या नहीं है। तो देखते हैं, महात्मा गांधी द्वारा नमक आंदोलन वर्ष 1930 में चलाया गया था। महात्मा गांधी का उद्देश्य कि गरीबों को नमक मुफ्त में उपलब्ध हो, तो आर गलत है और यहाँ पर ए जो है वो यहाँ पर सही हो जाता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। व्याख्या देखते हैं इसकी। गांधी जी द्वारा आरंभ किए गए सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रतीक के रूप में 6 अप्रैल 1930 को दांडी में नमक कानून तोड़कर ब्रिटिश सरकार ने के प्रति अवज्ञा अपनाई गई। आंदोलन शुरू करने से पहले गांधी जी ने सब वायसराय इरविन के समक्ष 11 मांगे रखी थी। इसमें नमक कर एवं नमक पर सरकारी एकाधिकार समाप्त करने की मांग की गई थी, ना कि गरीबों को मुफ्त उपलब्ध कराने की। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शक्ति के विरुद्ध अधिकार की इस लड़ाई में मैं विश्व की सहानुभूति चाहता हूँ, यह कथन किससे संबंधित है? तो गांधी की दांडी यात्रा से। उन्होंने महात्मा गांधी ने अपने नमक सत्याग्रह जो 5 अप्रैल 1930 में चला था के तहत दांडी ग्राम पहुंचे। उन्होंने दांडी आए सभी देसी व विदेशी पत्रकारों को सम्मोहित संबोधित संबोधित करते हुए कहा था कि शक्ति के विरुद्ध अधिकार की इस लड़ाई में मैं विश्व की सहानुभूति चाहता हूँ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दांड गांधी के दांडी मार्च के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? समुद्र के किनारे पहुंचकर गांधी ने नमक बनाया था, तो सी ऑप्शन जो है वो यहाँ पर गलत है।
अब यहाँ पर देखते हैं कि क्यों गलत है। व्याख्या दी गई है। गांधी जी ने दांडी में समुद्र समुद्र तट पर नमक कानून का उल्लंघन करके सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुभारंभ का करने का निश्चित किया था। नमक को इस आंदोलन का प्रमुख मुद्दा बनाया गया क्योंकि सरकार ने इस आवश्यक वस्तु की बिक्री को नियंत्रण कर रखा था और उस पर करारोपण किया था, जिसका गरीबों पर अत्यधिक प्रतिकूल प्रभाव पड़ता था। 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने दांडी मार्च शुरू किया। उन्होंने अपने साबरमती आश्रम अहमदाबाद से 78 चुने हुए साथियों के साथ सत्याग्रह के लिए कूच किया। 24 दिनों की लंबी यात्रा पैदल के बाद 5 अप्रैल 1930 को भी तुरंत 1930 को भी दांडी पहुँचे और 6 अप्रैल 1930 को उन्होंने एक मुट्ठी नमक हाथ में लेकर सविनय अवज्ञा आंदोलन का श्री गणेश किया था, ना कि नमक वहाँ पर बनाया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन महात्मा गांधी की या, दांडी यात्रा के विषय में असत्य है? तो यहाँ पर असत्य जो है, इनकी शुरुआत जो है 15 मार्च 1930 को की गई थी, तो डी ऑप्शन यहाँ पर गलत हो जाता है। अगला देखते हैं, नमक सत्याग्रह के समय गांधी जी के गिरफ्तार हो जाने के बाद आंदोलन के नेता के रूप में किसने स्थान लिया था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा अब्बास तैयबजी। गांधी जी ने अपने 78 सहयोगियों के साथ साबरमती आश्रम से 240 मील दूर समुद्र तट पर बसे दांडी गांव से 6 अप्रैल को पहुंचकर नमक बनाया और नमक कानून का उल्लंघन किया। इस सत्याग्रह में गांधी जी की गिरफ्तारी शोलापुर में हुई थी। तत्पश्चात आंदोलन के नेतृत्व अब्बास तैयबजी के हाथों में आ गया। इस आंदोलन में स्त्रियों ने भी अपनी भागीदारी दी थी। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी धरसाना नमक गोदाम पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं के धावे के समय कहाँ थे? तो आंसर हो जाएगा यरवदा जेल। व्याख्या देखते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान धरसना नमक धरसना नमक गोदाम पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं के धावे के पूर्व महात्मा गांधी को 5 मई 1930 को गिरफ्तार कर यरवदा जेल भेज दिया गया। इसके स्थान पर अब्बास तैयबजी आंदोलन के नेता हुए। उनकी भी गिरफ्तारी के बाद श्रीमती सरोजिनी नायडू ने 21 मई 1930 को धरसना नमक गोदाम पर धावे का नेतृत्व किया। इस लोमहर्षक घटना का विवरण अमेरिकी पत्रकार वेब मिलर ने प्रस्तुत किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आचार्य विनोबा भावे किस आंदोलन में भाग लेने के लिए प्रथम बार गिरफ्तार हुए थे? तो आंसर हो जाएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन। विनोबा भावे गांधी जी के निकटतम सहयोगियों में से थे। गांधी जी द्वारा संचालित विभिन्न आंदोलनों में उन्होंने भाग लिया। 1930 में वे सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग लेने के दौरान प्रथम बार गिरफ्तार किए गए थे। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी ने जिस विदेशी पत्रकार को दांडी मार्च के समय अपने साबरमती आश्रम में ठहराया था वो है वेब मिलर।
वेब मिलर एक अमेरिकी पत्रकार थे जिन्होंने गांधी जी के दांडी मार्च के समय अपने साबरमती आश्रम में ठहराया था। धरसना की बीभत्स पुलिस जातियों का उल्लेख करते हुए उसने लिखा है कि संवाददाता के रूप में मैंने 18 वर्ष की असंख्य नागरिक विद्रोह देखे हैं, दंगे, गली कूचों में मारकाट एवं विद्रोह देखे, लेकिन धरसना जैसा भयानक दृश्य मैंने अपने जीवन में कभी नहीं देखा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसने अप्रैल 1930 में नमक कानून तोड़ने के लिए तंजौर तट पर अभियान संगठित किया था? तो आंसर हो जाए सी राजगोपालाचार्य। 6 अप्रैल 1930 को गांधी जी ने गुजरात के दांडी तट पर नमक बनाकर नमक कानून का उल्लंघन किया था। इसी के साथ ही संपूर्ण देश में सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुभारंभ हुआ तथा समस्त समस्त देश में नमक कानून उल्लंघन संबंधी अभियान संचालित किया गया। तमिलनाडु में तंजौर के समुद्री तट पर चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य ने त्रिचिनापल्ली से वेदारण्यम की नमक यात्रा प्रारंभ की। तीस अप्रैल को उनको गिरफ्तार करने के बाद भी यह आंदोलन उनके समर्थकों द्वारा चलता रहा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन दांडी मार्च में महात्मा गांधी के साथ था? तो आंसर हो जाएगा वेब मिलर। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्र भारतीय स्वाधीनता संघर्ष के दौरान रेड शर्ट, यहाँ पर रेड मतलब लाल कुर्ती दल से संबंधित है, रेड शर्ट के नाम से भी पहचाने जाने वाले खुदाई खिदमतगारों ने आह्वान किया था। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा डी, पठान क्षेत्रीय राष्ट्रवादी एकता और उपनिवेशवाद के विरुद्ध संघर्ष का। यहाँ पर देखते हैं, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में खान अब्दुल गफ्फार खां के नेतृत्व में खुदाई खिदमतगार नामक स्वयं सेवक संगठन स्थापित किया गया था। इन्हें लाल कुर्ती यानी रेड शर्ट के नाम से भी जाना जाता है। लाल कुर्ती संगठन ने पठानों की राष्ट्रीय एकता का नारा बुलंद किया और अंग्रेजों से स्वतंत्रता के लिए ब्रिटिश उपनिवेशवाद के विरुद्ध आंदोलन संगठित किया तथा श्रमजीवियों की हालात में सुधार की मांग की। ध्यातव्य है कि जब अन्य प्रांतों में मुसलमान स्वयं को सत्याग्रह आंदोलन से अलग रख रहे थे, उत्तर उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत के मुसलमानों ने खान अब्दुल गफ्फार के नेतृत्व में सविनय अवज्ञा आंदोलन के एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लाल कुर्ती दल संगठित किया गया था, तो ये अंग्रेजों के अंग्रेजों को निकालने के लिए उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगार को संगठित किया था, तो अब्दुल गफ्फार खान है। अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल रेजिमेंट के सैनिकों ने प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया, तो सविनय अवज्ञा आंदोलन। यहाँ पर व्याख्या दी है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान पेशावर में गढ़वाल रेजिमेंट के सिपाहियों ने चंद्र सिंह गढ़वाली के नेतृत्व में निहत्थी भीड़ पर गोली चलाने से इनकार कर दिया। ध्यातव्य है कि इस इलाके में खान अब्दुल गफ्फार खां वर्षों से सक्रिय थे और उनके द्वारा जनता में किए गए काम की वजह से अहिंसक क्रांतिकारियों के बहादुरी बहादुर जत्थे यानी खुदाई खिदमतगारों के दल तैयार हुए थे। ये लोग लाल कुर्ती के नाम से जाने जाते थे। सविनय अवज्ञा आंदोलन में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका सक्रिय थी। अगला क्वेश्चन है, लाल कुर्ती आंदोलन के नेता थे। तो आंसर हो जाएगा खा, खान अब्दुल गफ्फार खान, बी ऑप्शन सही है। अगला देखते हैं, सन 1930 में अंग्रेज सरकार के विरुद्ध प्रसिद्ध पेशावर कांड का नायक कौन था? तो यहाँ पर आ, सही आंसर है वीर चंद्र सिंह गढ़वाली। जिया तरंग आंदोलन कहाँ प्रारंभ हुआ था? तो यह हुआ था मणिपुर में। व्याख्या देखते हैं इसकी। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान मणिपुर की जनजातियों ने भी सक्रिय भागीदारी दिखाई और यहाँ पर जन आंदोलन का नेतृत्व नागा जनजाति की महिला गोडिनलियो ने किया था। तो ये अक्सर एग्जाम में आता है, इसको हम याद रखेंगे, जिसे जिया तरंग आंदोलन भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, बेगूसराय के चौकीदारी टैक्स के विरुद्ध आंदोलन एक हिस्सा था। तो ये सविनय अवज्ञा आंदोलन का। दिसंबर 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान उत्तरी बिहार के सारण सारण जिले में बिहोर नामक स्थान पर चौकीदार टैक्स के विरोध में प्रदर्शन हुए और प्रदर्शनकारियों ने बंदूक से 27 बार छर्रे दागे जाने की परवाह नहीं की। अगले माह अगले महीने बेगूसराय मुंगेर जिले में स्वतंत्रता दिवस के लिए एकत्र भीड़ ने भारी संख्या में ग्रामवासी आकर सम्मिलित हो गए और उपमंडल अधिकारी को एक गड्ढे में खदेड़ दिया। 146 बार गोलीबारी किए जाने के बाद ही वे विसर्जित हुए। अगला क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन की असफलता के बाद गांधी जी ने महत्व दिया। तो यहाँ पर रचनात्मक कार्यों को सविनय अवज्ञा आंदोलन की असफलता के बाद गांधी जी ने रचनात्मक कार्यों को महत्व दिया। अक्टूबर 1934 में गांधी जी ने अपना पूरा समय हरिजन उत्थान में लगाने के लिए सक्रिय राजनीति को से स्वयं को हटाने का निश्चित किया। सितंबर 1932 में गांधी जी ने हरिजन कल्याण हेतु अखिल भारतीय छुआछूत विरोधी लीग की स्थापना की तथा हरिजन नामक साप्ताहिक पत्र का भी प्रकाशन किया। तो कभी एग्जाम में पूछा जाए कि हरिजन पत्र कब से प्रकाशित हुआ, तो 1932। अगला है, प्रभावती देवी किस क्षेत्र की स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थी? तो आंसर हो जाएगा पटना। स्वतंत्रता आंदोलन में बिहार की महिलाओं ने महत्वपूर्ण योगदान दिया। इस महिलाओं में सरला देवी, प्रभावती देवी, राजवंशी देवी, सुनीति देवी तथा राधिका देवी प्रमुख है। प्रभावती देवी पटना की स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गांधी इरविन समझौता मुख्य रूप से हुआ तो गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस की भागीदारी सहज करने के लिए। व्याख्या देखते हैं, गांधी जी ने फरवरी 1931 में वायसराय लॉर्ड इरविन से भेंट की और उनसे उनकी बातचीत पंद्रह दिनों तक चली, जिसके परिणामस्वरूप 5 मार्च 1931 को एक समझौता हुआ, जिसे गांधी इरविन समझौता के नाम से जाना जाता है। इस समझौते के तहत कांग्रेस का सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करना पड़ा। कांग्रेस द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए तैयार हो गई। वस्तुतः प्रथम गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस शामिल नहीं हुआ। यह समझौता मुख्य रूप से गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस की भागीदारी सहज करने के लिए हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर हुए तो 1931 में। आ, तो अब ये जो प्रश्न है वो गांधी इरविन समझौते से संबंधित प्रश्न चल रहे हैं, तो इसको याद रखेंगे किससे संबंधित है। अगला यहाँ पर व्याख्या दी गई है, गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 को संपन्न हुआ था। इस समझौते के अनुसार गांधी जी के नेतृत्व वाली कांग्रेस सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने के लिए तैयार हो गई। सभी युद्धबंदियों जिसके विरुद्ध हिंसा का आरोप नहीं था को रिहा करने का आदेश दिया गया। आगे दे, देखते हैं, विदेशी कपड़ों और शराब की दुकानों पर शांतिपूर्ण धरना देने की अधिकार प्राप्त हुआ। समुद्र तटीय प्रदेशों में बिना नमक कर दिए नमक बनाने की अनुमति दी गई। कांग्रेस द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए तैयार हो गई, परंतु इस समझौते ने जनता को निराश किया क्योंकि भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी न दिए जाने की जनता की मांग को इसमें सम्मिलित नहीं किया गया था। अगला देखते हैं, गांधी इरविन समझौता हुआ था 1931 में, बी ऑप्शन सही है। 5 मार्च 1931 को निम्न में से कौन समझौता हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से किसका स्थगन गांधी इरविन समझौते में किया जाना था? तो इसका आंसर हो जाएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन। गांधी इरविन समझौते के हस्ताक्षरित होने में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो तेज बहादुर सप्रू ने जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। यहाँ पर व्याख्या देखते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन के विस्तारित होते स्वरूप को देखते हुए वायसराय इरविन ने देश में सौहार्दवाद का वातावरण उत्पन्न करने के उद्देश्य से 26 जनवरी 1931 को गांधी जी को जेल से रिहा कर दिया गया। तेज बहादुर सप्रू एम आर जयकर के प्रयत्नों से, तो तेज बहादुर सप्रू और एम आर जयकर ये दो जो है इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। गांधी एवं इरविन के मध्य फरवरी 1931 में दिल्ली में वार्ता प्रारंभ हुई। 5 मार्च 1931 को दोनों के मध्य एक समझौता हुआ जो गांधी इरविन समझौते के नाम से जाना जाता है। इस समझौते के परिप्रेक्ष्य में सरोजिनी नायडू ने गांधी और इरविन को दो महात्मा की संज्ञा दी थी। तो यहाँ से भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं कि किसने कहा था कि दो महात्मा की संज्ञा किसने दी थी? तो सरोजिनी नायडू ने दी थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने गांधी इरविन को दो महात्मा कहा था? तो सरोजिनी नायडू हो जाएगा सही आंसर। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने गांधी इरविन समझौते में महात्मा गांधी के लाभ को सद्भावना पुरस्कार कहा है? तो आंसर हो जाएगा एलन कैंपबेल जॉनसन।
ये नया है प्रश्न, तो इसको याद रखेंगे। व्याख्या देखते हैं। इरविन के जीवनीकार एलन कैंपबेल जॉनसन ने गांधी इरविन समझौते में महात्मा गांधी के लाभों को सांत्वना पुरस्कार और इरविन के एकमात्र आत्मसमर्पण के रूप में बातचीत के लिए सहमत होने को कहा था। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ से कराची अधिवेशन जो हुआ था उससे संबंधित प्रश्न यहाँ से चलेंगे। तो सबसे पहला यहाँ पे प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची कराची अधिवेशन का सभापतित्व किया था? तो आंसर हो जाएगा जे वल्लभ भाई पटेल। डी ऑप्शन यहाँ पर सही है। गांधी इरविन समझौते, दिल्ली समझौते को मंजूरी देने के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल की अध्यक्षता में 29 मार्च 1931 को कांग्रेस का कराची अधिवेशन हुआ। इस अधिवेशन में पहली बार कांग्रेस ने मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रमों को संबद्ध प्रस्तावित किया। तो यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और यहाँ से पूछा भी जाता है कि ऐसा कौन सा अधिवेशन था जिसमें मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रमों को संबंध प्रस्ताव पारित किया था। तो 29 मार्च 1931 का, जिसके अध्यक्ष थे वल्लभ भाई पटेल। आगे देखते हैं, इसी अधिवेशन में कुछ लोगों ने विरोध पर गांधी जी ने कहा था, गांधी मर सकता है गांधीवाद नहीं। तो ये भी इम्पोर्टेंट है कि कब कहा था गांधी जी ने कि गांधी मर सकता है गांधीवाद नहीं, तो इसी कराची अधिवेशन में। यह पहला अवसर था जब पूर्ण स्वराज को कांग्रेस द्वारा परिभाषित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन के लिए किसकी अध्यक्षता, जिसकी अध्यक्षता सरदार पटेल कर रहे थे, किसने मूल अधिकारों तथा आर्थिक कार्यक्रम पर संकल्प प्रारूप प्रस्तुत किया? तो यहाँ पर प्रारूप प्रस्तुत किया पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, बी ऑप्शन। 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन में पारित मूल अधिकारों तथा आर्थिक कार्यक्रम पर संकल्प पंडित जवाहरलाल नेहरू ने प्रारूप किया आ, किया था तथा एम एन रॉय ने इसमें सहयोग की भूमिका निभाई थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन 1931 को महात्मा गांधी की लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा माना है? तो एस सी बोस यानी सुभाष चंद्र बोस ने ये माना था। अगला देखते हैं, भारतीय स्वतंत्र स्वाधीनता संघर्ष में संबंधित निम्नलिखित घटनाओं को उनके सही क्रम क्रम में रखना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हो जाएगा भारतीय राष्ट्रीय, सबसे पहले आएगा गांधी इरविन समझौता, फिर उसके बाद आएगा भगत सिंह की फांसी, फिर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन और फिर आएगा गोलमेज सम्मेलन, सबसे बाद में गोलमेज सम्मेलन। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है।
यहाँ पर देखते हैं, व्याख्या देखते हैं। गांधी इरविन समझौता कांग्रेस के वायसराय के साथ बातचीत के लिए गांधी जी को अधिकृत किया। गांधी और इरविन के बीच एक लंबी वार्ता के उपरांत पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को दोनों के बीच समझौता पर हस्ताक्षर हुए, जैसे गांधी इरविन समझौते के रूप में जाना जाता है। भगत सिंह को फांसी, लाहौर षड्यंत्र कांड में भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को फांसी दे दी गई। अगला कांग्रेस का कराची अधिवेशन 26 से 29 मार्च 1931 कराची में हुआ था। इसमें गांधी इरविन समझौते की संतुष्टि संपुष्टि की गई थी। अगला है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन जो है दूसरा सत्र सात सितंबर 1931 को प्रारंभ किया था, जिसमें महात्मा गांधी कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में सम्मिलित हुए थे, जो कि पूर्णतया निष्फल रहा ये। अगला देखते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संबंध में निम्नलिखित घटनाओं को पढ़ें। तो यहाँ पर भी काल के अनुसार, कालक्रम के अनुसार लगाना। सबसे पहले आएंगे गांधी इरविन समझौता, राजगुरु की फांसी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर सबसे पहले है गांधी इरविन समझौता, गांधी इरविन समझौता आएगा, फिर उसके बाद आएगा, यहाँ पर देखते हैं गांधी इरविन समझौता सबसे पहले आएगा, फिर भगत सिंह को फांसी, फिर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन जो कि 26 से 29 मार्च चला था। तो ये चीज़ें हमें याद रखनी है क्योंकि इनका जो वर्ष है वो लगभग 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 क्या एक ही है, 1931, बस जो महीना है वो अलग है। सबसे पहले 5 मार्च, तेईस मार्च और छब्बीस उनतीस मार्च, तो ये क्रम याद रखना है। पूना समझौता तो उसके अगले साल हुआ था, तो ये तो अलग ही है, इन तीनों में कंफ्यूज हो सकते हैं, तो इसको बिल्कुल से हमें याद कर लेना है। ये सबसे पहले गांधी इरविन समझौता पाँच मार्च, भगत सिंह फांसी तेईस मार्च, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कराची अधिवेशन छब्बीस से सत्ताईस मार्च। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ से नया टॉपिक शुरू हो रहा है, गोलमेज सम्मेलन। तो यहाँ के प्रश्न देखते हैं। गोलमेज सम्मेलन के निम्नलिखित में से किस भारतीय नेता ने लंदन में प्रथम गोलमेज कॉन्फ्रेंस में भाग भाग लिया था? तो यहाँ आंसर हो जाएगा मोहम्मद मौलाना मोहम्मद अली। व्याख्या देखते हैं। 27 मार्च 1930 को साइमन कमीशन की रिपोर्ट प्रकाशित हुई। राजनीतिक संगठनों ने कमीशन की सिफारिशों को अस्वीकार कर दिया गया कर दिया। कांग्रेस प्रमुख नेता जेल में थे। ब्रिटिश सरकार ने निराशा और असंतोष के वातावरण में नवंबर 1930 में लंदन में प्रथम गोलमेज सम्मेलन बुलाया। इस सम्मेलन में 89 भारतीय प्रतिनिधियों ने भाग लिया, किंतु कांग्रेस ने इसमें भाग नहीं लिया। इस सम्मेलन में भाग लेने वाले जो थे प्रमुख थे, ये सारे के सारे अगर हम नाम याद कर लिए तो बहुत ही अच्छा, क्योंकि अब जो नए प्रश्न बनते वो इन्हीं में से ही बनेंगे। जैसे यहाँ पर नाम है तेज बहादुर सप्रू, श्रीनिवास शास्त्री, मोहम्मद अली, मोहम्मद शफ़ी, आगा खां, फजलुल हक, मोहम्मद अली जिन्ना, होमी मोदी, एम आर जयकर, मुंजे, भीमराव अंबेडकर, सुंदर सिंह सुंदर सिंह मजीठिया। तो भीमराव अंबेडकर ने तो तीनों में लिया था, तो इसका तो सभी को याद रहता है और बहुत बार एग्जाम में पूछ भी चुके हैं। जो नए हैं उनको हमें याद रखना है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रथम गोलमेज सम्मेलन के बारे में निम्नलिखित में से कौन एक सही नहीं है? तो इसमें कांग्रेस प्रतिनिधि मंडल ने भाग लिया था, ये सही नहीं है। अगला देखते हैं, लंदन में संपन्न हुए गोलमेज सम्मेलन में भारतीय ईसाइयों का प्रतिनिधित्व किसने किया था? तो यहाँ पर सही आंसर हो के टी पॉल ने। सेंट जेम जेम्स महल लंदन में संपन्न प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1930 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था। इस सम्मेलन में ईसाइयों का प्रतिनिधि के टी पाल ने किया था। इस सम्मेलन का उद्घाटन ब्रिटिश सम्राट ने किया था तथा इसकी अध्यक्षता ब्रिटिश प्रधानमंत्री रेमजे मैकडोनाल्ड ने की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ब्रिटिश सरकार द्वारा लंदन में भारतीय नेताओं का प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब बुलाया था? तो उन्नीस सौ उन्नीस सौ तीस में। उन्नीस सौ तीस में पहला, उन्नीस सौ इकतीस में दूसरा, उन्नीस सौ बत्तीस में तीसरा। ये पूरा तीनों गोलमेज सम्मेलन का क्रम था। अगला है, निम्नलिखित में से किन व्यक्तियों ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? द्वितीय में पूछ रहा है, तो यहाँ मौलाना अब्दुल कलाम ने नहीं लिया था। बाकी एक दो तीन जो है महात्मा गांधी, सरोजिनी नायडू, मदन मोहन मालवीय, सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है। इसके अलावा जो है एनी बेसेंट ने भी इसमें भाग लिया था। आगे देखते हैं, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किसने किया था? तो महात्मा गांधी जी ने। लंदन में आयोजित निम्नलिखित गोलमेज सम्मेलन में से किसने महात्मा गांधी उपस्थित थे? तो द्वितीय में उपस्थित थे। बी ऑप्शन सही है। आगे देखते हैं, जवाहरलाल नेहरू ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किया था। अगला देखते हैं, गांधी इरविन समझौते 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेना अंतर्निहित था। तो यहाँ पर जो है ए गलत है और आर जो है वो यहाँ पर सही है। व्याख्या देखते हैं, 5 मार्च 1931 को महात्मा गांधी एवं वायसराय लॉर्ड इरविन के बीच एक समझौता हुआ, जिसे दिल्ली पैक्ट, दिल्ली पैक्ट भी याद रखना है कि गांधी इरविन समझौते को ही दिल्ली पैक्ट के नाम से भी जानते हैं। इसमें कांग्रेस की ओर से गांधी जी ने निम्नलिखित बातों को स्वीकार किया था, जैसे कि सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित कर दिया जाएगा, कांग्रेस निकट भविष्य में होने वाले दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेगा, कांग्रेस ब्रिटिश सामान सामान का बहिष्कार नहीं करेगी, गांधी जी पुलिस द्वारा की गई जातियों के बारे में जांच की मांग नहीं करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से किसने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था? तो द्वितीय में किसने नहीं लिया था? तो आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू जी ने। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने शिरकत नहीं की थी? तो द्वितीय में नहीं की थी।
बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, महात्मा गांधी द्वारा द्वितीय गोलमेज सभा में भाग लेने लंदन गए गए थे, ठहरे मतलब वो कहाँ रुके थे? तो किंग्सले हॉल में रुके हुए थे। व्याख्या देखते हैं, दूसरा गोलमेज सम्मेलन लंदन में सितंबर 1931 से 19 1931 तक चला। 5 मार्च 1931 को हुए गांधी इरविन समझौते के बाद गांधी जी ने कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में इस सम्मेलन में हिस्सा लिया। गांधी जी एसएस राजपूताना, तो जहाज़ का नाम भी याद रखेंगे, एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है। तो एसएस राजपूताना जलपोत से लंदन पहुंचे थे और वे किंग्सले हॉल में ठहरे थे। अगला क्वेश्चन है, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस के एक प्रतिनिधि के रूप में भाग लेने के लिए महात्मा गांधी बम्बई से लंदन जिस पानी के जहाज से गए थे वो एसएस राजपूताना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस गोलमेज सम्मेलन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रतिनिधि ने भाग प्रथम बार भाग लिया था? तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। अगला क्वेश्चन यहाँ पर व्याख्या देखते हैं। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रतिनिधि ने प्रथम बार भाग लिया था। यह सम्मेलन लंदन में 7 सितंबर 1931 में 1 सितंबर दिसंबर 1931 तक चला। सितंबर 7 से चला और 1 दिसंबर को ये खत्म हुआ। इसमें कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में गांधी जी ने हिस्सा लिया था, किंतु गतिरोधों के कारण सम्मेलन 1 दिसंबर को समाप्त कर दिया गया। गांधी जी को लंदन से खाली हाथ वापस आना पड़ा। स्वदेश पहुंचने पर गांधी जी ने कहा, सच यह है कि मैं खाली हाथ लौटा हूँ, किंतु मुझे संतोष है कि जो ध्वज मुझे सौंपा गया है उसे नीचे नहीं होने दिया और उसके सम्मान के साथ मैं समझौता नहीं किया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, महात्मा गांधी दिसंबर 1931 में खाली हाथ भारत कहाँ सॉरी कहाँ से लौटे थे? तो लंदन से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में किस प्रश्न पर असफलता द्वितीय गोलमेज सम्मेलन किस किस प्रश्न पर असफल रहा? तो आंसर हो जाएगा सांप्रदायिक प्रतिनिधि। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर 1931 को आरंभ हुआ, जिसमें महात्मा गांधी कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधित्व के रूप में सम्मिलित हुए। यह सम्मेलन सांप्रदायिक समस्या पर विवाद के कारण पूरी तरह असफल रहा। दलित नेता भीमराव अंबेडकर ने दलितों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की मांग की, जिसे गांधी जी ने अस्वीकार कर लिया। अंततः सांप्रदायिक प्रतिनिधियों पर गतिरोध के कारण यह सम्मेलन 1 दिसंबर 1931 को समाप्ति की घोषणा कर दी गई। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उस भारतीय का नाम क्या था जिसने तीनों सम्मेलनों में भाग लिया? तो आंसर हो जाएगा बी आर अंबेडकर।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? B R Ambedkar. 1930 और 32 में अवधि में भारत और ब्रिटेन में राजनेताओं की लंदन में हुई बैठक में प्रायः प्रथम और द्वितीय तृतीय गोलमेज सम्मेलन के रूप में उल्लेखित किया जाता है। तो इसमें उल्लेख गलत होगा क्योंकि तो यहाँ पर जो है ये तीनों सम्मेलन नहीं थे, ये तीन अलग-अलग सम्मेलन नहीं थे, अपितु एक ही सम्मेलन की अवस्था थी जो तीन सत्रों में संपन्न हुई थी। व्याख्या देखते हैं, प्रथम, द्वितीय और तृतीय गोलमेज सम्मेलन वस्तुतः तीन अलग-अलग सम्मेलन अपि नहीं थे, अपितु यह एक ही सम्मेलन की अवस्था थी जो तीन सत्रों में संपन्न हुई थी। एक ही सम्मेलन के तीन सत्रों को तीन अलग-अलग सम्मेलन कहा जाना गलत होगा। गोलमेज सम्मेलन भारत में राजनीतिक सुधारों और साइमन कमीशन की रिपोर्ट पर वार्ता के लिए बुलाया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित गोलमेज सम्मेलनों में से किसका प्रतिनिधित्व भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किया था? द्वितीय में किया था। व्याख्या देखते हैं, प्रथम गोलमेज सम्मेलन 12 नवंबर 1930 से 13 जनवरी 1931 तक लंदन में आयोजित किया गया था, जिसमें भारतीय उदार दल, मुस्लिम लीग, हिंदू महासभा, दलित वर्ग, व्यापारी वर्ग, रजवाड़ों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया था, किंतु कांग्रेस इसमें सम्मिलित नहीं हुई थी। दूसरी गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर से 1 दिसंबर 1931 तक चला। इसमें कांग्रेस के प्रथम एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में गांधी जी ने हिस्सा लिया था। लंदन में तीसरा गोलमेज सम्मेलन 17 नवंबर 1932 से 24 दिसंबर 1932 तक चला। कांग्रेस कांग्रेस ने इस सम्मेलन का बहिष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा सम्मेलन 1932 में हुआ था? तो ये तीसरा हुआ था। अगला देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो यहाँ पर जो सही है सिर्फ वही देखेंगे। तो यहाँ पर तीनों ही चीज़ें सही हैं। प्रथम गोलमेज सम्मेलन में डॉक्टर भीमराव ने अंबेडकर ने दलित वर्ग के लिए अलग निर्वाचन मंगल मंडल की मांग रखी थी। पूना पैक्ट में स्थानीय निकायों तथा सिविल सेवाओं में दलित वर्गों के प्रतिनिधि के लिए विशेष उपबंध रखे गए थे। अगला यहाँ पर देखते हैं, तृतीय गोलमेज सम्मेलन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में भाग नहीं लिया था। तो यहाँ पर जो है डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, आगे जो क्वेश्चन है वो सांप्रदायिक पंचाट और पूना पैक्ट से संबंधित है। शुरू करते हैं। यहाँ पर सांप्रदायिक पंचाट से संबंधित पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने सांप्रदायिक अधिनिर्णय घोषित किया था? तो रैमजे मैकडोनाल्ड।
द्वितीय गोलमेज सम्मेलन के विधि विभिन्न संप्रदायों एवं दलितों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल के विषय पर कोई सहमति नहीं बन पाई थी। अतः सम्मेलन ने इस समस्या के निदान के लिए ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड को प्राधिकृत किया। तदनुसार 16 अगस्त 1932 को रैमजे मैकडोनाल्ड ने अपने सांप्रदायिक अधिनिर्णय की घोषणा की, जिसे सांप्रदायिक पंचाट या कम्युनल अवार्ड कहा गया। अगला क्वेश्चन है, अगस्त 1932 में रैमजे मैकडोनाल्ड ने सांप्रदायिक पंचाट के द्वारा पहली बार पृथक निर्वाचन समूह बनाया था। तो यहाँ पर अछूतों के लिए डी ऑप्शन यहाँ पर सही है। व्याख्या देखते हैं, ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने 16 अगस्त 1932 को सांप्रदायिक पंचाट प्रस्तुत किया, जिसके अंतर्गत प्रत्येक अल्पसंख्यक समुदाय के लिए विधान मंडलों में कुछ सीटें सुरक्षित कर दी कर दी गई, जिसके सदस्यों का चुनाव पृथक निर्वाचन मंडल द्वारा किया जाना था। मुसलमान और सिख तो पहले से ही अल्पसंख्यक मानते माने जाते थे। अब इस नए कानून के अंतर्गत दलित वर्ग को भी अल्पसंख्यक मानकर हिंदुओं से अलग कर दिया गया था। अगला देखते हैं, मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचायत कम्युनल अवार्ड ने किसे पृथक चुनाव के क्षेत्र और आरक्षित सीटों आवंटित नहीं की थी? तो ये बौद्धों के लिए नहीं की थी। यहाँ पर देखते हैं, 16 अगस्त 1932 को ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने सांप्रदायिक पंचायत की घोषणा की। इसमें पृथक निर्वाचन मंडल पद्धति को न केवल मुसलमानों के लिए जारी रखा गया, अपितु दलित वर्गों पर भी लागू किया गया। इसके तहत मुसलमानों, ईसाइयों, सिखों, आंग्ल भारतीयों तथा अन्य के लिए पृथक निर्वाचन पद्धति की सुविधा प्रदान की गई, जो केवल प्रांतीय विधान मंडलों पर ही लागू थी। अतः स्पष्ट है कि बौद्धों के लिए पृथक चुनाव क्षेत्र और आरक्षित सीटें इसके तहत आवंटित नहीं की गई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, महात्मा गांधी ने पहला आमरण अनशन कब प्रारंभ किया था? तो इसी ए ऑप्शन सही हो जाएगा, कम्युनल अवार्ड के समय। गांधी जी ने अपना पहला आमरण अनशन फास्ट इनटू डेथ ट्वेंटियथ सितंबर 1932 को यरवदा जेल में रहते हुए ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक निर्णय के विरुद्ध आरंभ किया था, जो 24 सितंबर को अंबेडकर और गांधी के अनुयायियों के मध्य हुए पूना समझौते के बाद समाप्त हो गया। अगला देखते हैं 1932 में महात्मा गांधी ने मरण मरण पर्यंत उपवास प्रधानता इसलिए किया क्योंकि यहाँ पर जो सी ऑप्शन है, रैमजे मैकडोनाल्ड ने सांप्रदायिक अधिनिर्णय कम्युनल अवार्ड की घोषणा की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सांप्रदायिक अवार्ड एवं पूना पैक्ट में क्रमशः दलित वर्ग के लिए कितनी सीटें यहाँ पर दी गई थी? इकहत्तर से वन फोर सेवन जो है सीटें निर्धारित की गई थी। यहाँ पर विस्तार से देखते हैं। सांप्रदायिक अवार्ड में प्रांतीय विधानमंडलों में दलितों के लिए सुरक्षित सीटें इकहत्तर थीं, जैसे पूना पैक्ट में बढ़ाकर वन फोर एट, मद्रास तीस, सिंध सहित बम्बई पंद्रह, पंजाब आठ, बिहार और उड़ीसा अठारह, मध्य प्रांत बीस, असम सात, बंगाल तीस और संयुक्त प्रांत जो है बीस कर दी गया था। और कुछ पुस्तकों में यद्यपि ए वन फोर सेवन मिलती है, साथ ही केंद्रीय विधानमंडल में सामान्य वर्ग की सीटें में से अठारह प्रतिशत दलितों के लिए आरक्षित की गई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पूना पैक्ट संबंधित है तो ये दलित वर्ग से संबंधित है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। पूना समझौते का उद्देश्य था दलित वर्ग को प्रतिनिधित्व देना, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, ए और आर दिया है। पूना पैक्ट में नए कम्युनल अवार्ड के उद्देश्य को धराशायी कर दिया। इसके मध्य माध्यम से संसद एवं विधानसभाओं में अनुसूचित जातियों और अनुसू, अनुसूचित जातियां एवं अनुसूचित जनजातियों की सीट आरक्षित का मार्ग प्रशस्त हो गया। तो यहाँ पर जो है ए और आर दोनों सही है और उसकी व्याख्या भी यहाँ पर सही है। अब यहाँ पर व्याख्या देखते हैं। 16 अगस्त 1932 को रेमजे मैकडोनाल्ड ने अपने सांप्रदायिक निर्णय कम्युनल अवार्ड की घोषणा की। इस अधिनिर्णय के तहत मुसलमानों, यूरोपियों तथा सिखों के साथ साथ दलित वर्गों के लिए भी पृथक निर्वाचन मंडल का प्रावधान था। इसके विरोध में गांधी जी ने 20 सितंबर को आमरण अनशन पर बैठ गए। अंततः 24 सितंबर 1932 को पूना में एक समझौता हुआ, जिसमें दो शर्तों के आधार पर संयुक्त निर्वाचन मंडल बनाए जाने के संबंध में सहमति हुई। ये दो शर्तें थी, विभिन्न प्रांतीय विधान मंडलों में दलित वर्गों के लिए 148 सीटें आरक्षित की गईं, जबकि सांप्रदायिक अधिनिर्णय में केवल इकहत्तर सीटों की व्यवस्था थी। दूसरे केंद्रीय विधानमंडलों में सामान्य वर्ग की सीटों में से 18% सीटें दलित वर्गों के लिए आरक्षित की गई थीं। तो ए और आर दोनों सही है और उसकी व्याख्या भी सही कर रहे हैं। अगला देखते हैं, श्री बी आर अंबेडकर व गांधी जी के बीच समझौता हुआ था, तो पूना समझौता हुआ था। पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर किए थे, तो यहाँ पर हस्ताक्षर जो हैं वो गांधी जी ने नहीं किए थे, ये बात हमें याद रखनी है। गांधी जी के जो सहयोगी थे उन्होंने यहाँ पर हस्ताक्षर किए थे किए थे। तो यहाँ पर दिया गया है कि गांधी जी ने इस पर हस्ताक्षर नहीं किए थे। आगे देखते हैं, सांप्रदायिक अधिनिर्णय की घोषणा के पश्चात निम्नलिखित में से किसे संपादित किया गया था, तो पूना समझौता, डी ऑप्शन। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने ऐतिहासिक 1932 के पूना समझौते पर हस्ताक्षर नहीं किए थे, तो एम के गांधी जी ने नहीं किए थे।
आगे व्याख्या देखते हैं यहाँ पर यहाँ पर ये है कि यहाँ पर किन लोगों ने यहाँ पर हस्ताक्षर किए थे। तो M M Jayakar, Devdas Gandhi, Vishwas Rajbhoj, P Balu, Gavai Thakkar, Solanki, Tej Bahadur Sapru, V D Birla, G D Birla, Rajagopalachari और doctor Rajendra Prasad, Rao Bahadur Srinivas, M C Raja, C V Mehta, Bakhale और कामंत आदि ने इस पर हस्ताक्षर किए थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। और यहाँ पर यह भी है कि राजगोपालाचार्य ने इस समझौते के बाद, हस्ताक्षर के बाद डॉक्टर अंबेडकर से अपनी कलम बदल ली थी, कलम बदल ली। तो कभी ऐसे भी एग्जाम में आ सकते हैं ऐसे क्वेश्चन भी, तो इनको याद रखेंगे हम। अगला देखते हैं, 1932 में पूना पैक्ट के बाद हरिजन सेवक संघ की स्थापना हुई थी। तो किसने की थी हरिजन सेवक संघ की? तो घन घनश्याम दास बिरला, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। पूना समझौते 1932 के बाद महात्मा गांधी की रुचि सविनय अवज्ञा आंदोलन में नहीं रही। अब वह पूरी तरह अस्पृश्यता विरोधी आंदोलन में रुचि लेने लगे तथा इस प्रकार अखिल भारतीय अस्पृश्यता विरोधी लीग की स्थापना हुई, जिसका नाम परिवर्तित करके हरिजन सेवक संघ कर दिया गया। घन घनश्याम दास बिरला इसके प्रथम अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऑल इंडिया अनटचेबल लीग, जिसका बाद में नाम बदलकर हरिजन सेवक संघ हुआ था, इसके प्रथम अध्यक्ष थे तो जी डी बिरला। आगे देखते हैं, 1932 में स्थापित अखिल भारतीय अछूत विरोधी लीग के प्रथम प्रेसिडेंट थे, तो यहाँ पर प्रेसिडेंट पूछा है तो जी डी बिरला। अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना करने वाले जो थे महात्मा गांधी। यहाँ पर हरिजन पत्रिका का भी प्रकाशन इसी समय हुआ था। 1933 में उन्होंने साप्ताहिक हरिजन नामक पत्रिका का भी प्रकाशन किया। तो प्रकाशन किस साल में शुरू हुआ तो ये भी इम्पोर्टेंट है और यहाँ से प्रश्न बन सकता है और पूछ भी सकते हैं। अखिल भारतीय हरिजन संघ संघ का अध्यक्ष गांधी जी ने घनश्याम दास बिरला को बनाया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हरिजन सेवक संघ का पूर्ण पूरा नाम क्या था? तो यहाँ पर जो पूरा नाम है All India Anti Untouchable Untouchability League, A option यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, दलित वर्गों का संघ स्थापित किया था तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने दलित वर्गों का संघ। यहाँ पर व्याख्या देखते हैं, 1920 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा the All India Depressed Class Federation Federation दलित वर्गों का संघ की स्थापना की गई थी। वर्ष 1924 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने बम्बई में दलित वर्ग संस्था बहिष्कृत हितकारिणी सभा की भी स्थापना की थी। तीन वर्ष बाद 1927 में उन्होंने मराठी पाक्षिक बहिष्कृत भारत का प्रकाशन प्रारंभ किया और इसी वर्ष सवर्ण हिंदुओं और अछूतों में सामाजिक समानता के सिद्धांत का प्रचार करने हेतु उन्होंने समाज समता संघ स्थापित किया। जीवन के अंतिम समय में उन्होंने बौद्ध धर्म अपना लिया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने कहा था महात्मा गांधी के क्षणिक भूत की भांति भांति धूल उठाते हैं लेकिन स्तर नहीं? तो ऑप्शन हो जाए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। आगे दिया है व्याख्या में 14 अगस्त 1931 को मुंबई में महात्मा गांधी से वार्ता के दौरान डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था कि इतिहास बताता है कि महात्मा गांधी क्षणिक भूत की भांति धूल उठाते हैं लेकिन स्तर नहीं उठाते। ज्ञातव्य है कि दलितों की स्थिति के बारे में गांधी जी और अंबेडकर के बीच मतभेद था। ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड द्वारा घोषित कम्युनल अवार्ड में दलितों को पृथक प्रतिनिधित्व दिए जाने के बाद 20 सितंबर 1932 को महात्मा गांधी ने आमरण अनशन प्रारंभ किया था। 24 सितंबर को अंबेडकर और गांधी जी के अनुयायियों के बीच पूना पैक्ट हुआ था। अब यहाँ पर अगले देखते हैं, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से संबंधित देखते हैं जो कि 1934 में बनी थी। तो सबसे पहला यहाँ प्रश्न है कि कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक हुई थी, तो ये पटना में हुई थी। व्याख्या देखते हैं, मई 1934 में पटना में कांग्रेस महासमिति की बैठक के दौरान इन सदस्यों की एक अलग बैठक हुई थी, जिसमें अखिल भारतीय समाजवादी दल की स्थापना अनौपचारिक मान्यता दी गई तथा अक्टूबर नवंबर 1934 के दौरान बम्बई में इसकी नीतियों तथा कार्यकारिणियाँ तय कार्य प्रणाली तय की गई थी। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक पटना में हुई थी, तो कौन सा वर्ष? तो 1934 में। बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। आगे देखते हैं, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर कथन जो है, तो यहाँ पर कोई सा भी कथन सही नहीं है। आगे बढ़ जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन कांग्रेस समाजवादी दल का प्रमुख नेता था? तो यहाँ प्रमुख नेता रहे तो आचार्य नरेंद्र देव। अब यहाँ पर देखते हैं कांग्रेस समाजवादी पार्टी जो कि 1934 में स्थापना आचार्य नरेंद्र देव एवं जयप्रकाश नारायण, इन दोनों का नाम महत्वपूर्ण है। अन्य सदस्यों में अशोक मेहता, अच्युत पटवर्धन, मीनू मसानी, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, पुरुषोत्तम विकास विक्रम दास, यूसुफ मेहराले, गंगा शरण सिंह तथा कमला चटो कमला देवी चट्टोपाध्याय आदि थी। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1934 में पटना में अखिल भारतीय कांग्रेस समाज पार्टी का संयोजक कौन था? तो यहाँ सही आंसर हो जाएगा जयप्रकाश नारायण।
सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। व्याख्या देखते हैं। वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस में पटना में अखिल भारतीय कांग्रेस समाजवादी पार्टी के संयोजक जयप्रकाश नारायण थे। इसके संस्थापकों संस्थापकों में जयप्रकाश नारायण, आचार्य नरेंद्र देव, अशोक मेहता आदि प्रमुख थे। जयप्रकाश नारायण को पार्टी का महासचिव तथा आचार्य नरेंद्र देव को अध्यक्ष चुना गया था। इन नेताओं ने युवा वर्ग को कम्युनिस्ट पार्टी की ओर जाने से रोकने के लिए कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1934 में कांग्रेस समाजवादी पार्टी का गठन किया गया था किसके द्वारा? तो आंसर हो जाएगा जयप्रकाश नारायण और आचार्य नरेंद्र देव द्वारा। अगला क्वेश्चन है, जयप्रकाश नारायण इस पार्टी से जुड़े थे तो Congress socialist party, Bihar socialist party के संस्थापक थे तो जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण बिहार सोशलिस्ट पार्टी से जुड़े थे। 1931 में बिहार सोशलिस्ट पार्टी का गठन गंगा शरण, रामकृष्ण बेनीपुरी और रामानंद मिश्र आदि ने की थी। लोकनायक के नाम से किसे जानते हैं? तो लोकनायक जो है जयप्रकाश नारायण ही हैं। व्याख्या देखते हैं, जयप्रकाश नारायण को लोकनायक के नाम से जाना जाता है। वर्ष 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन के द्वारा उन्होंने राम मनोहर लोहिया तथा अरुणा आसफ अली के साथ मिलकर गुप्त रूप से भारतीय जनता को संगठित किया था। उन्होंने 5 जून 1974 को पटना के गांधी मैदान पर संपूर्ण क्रांति का आह्वान किया था। वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे को मरणोपरांत उन्हें भारत रत्न प्राप्त की प्रदान किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जयप्रकाश नारायण किस नाम से पहचाने जाते हैं? तो लोकनायक के नाम से पहचाने जाते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। जयप्रकाश दिवस मनाया गया तो अप्रैल 1946 को, अप्रैल 1946 में जयप्रकाश नारायण की रिहाई के लिए जयप्रकाश दिवस मनाया गया। पटना के बांकीपुर मैदान में एक जन सभा हुई जिसमें राजनीतिक बंदियों को जेल से जेल में रखने की सरकारी नीति की आलोचना तथा जयप्रकाश की रिहाई की मांग की गई थी। अगला क्वेश्चन है, श्री नरसिंह नारायण क्या थे? तो ये समाजवादी थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 1936 में हस्ताक्ष हस्ताक्षरित बम्बई मैनिफेस्टो प्रत्यक्ष रूप से समाजवादी आदर्श के प्रति प्रतिपादन का विरोध विरोधी था। इसको समस्त भारत में बृहत व्यापारिक समुदाय का सहयोग मिला था। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है सी ऑप्शन, दोनों ही सही है और इसकी व्याख्या भी यहाँ पर सही है। अब यहाँ पे हम उन प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो प्रांतीय चुनाव और मंत्रिमंडल का गठन यानी कि 1937 से संबंधित हैं। तो शुरू करते हैं। 1937 में संपन्न विधानसभा चुनावों में इंडियन नेशनल कांग्रेस को निम्न में से किस प्रांत में पूर्ण बहुमत नहीं मिला था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पंजाब में पूर्ण बहुमत नहीं मिला था।
व्याख्या देखते हैं। 1935 के भारत सरकार अधिनियम के आधार पर फरवरी उन्नीस सौ सैंतीस में प्रांतीय विधानमंडलों के चुनाव हुए, जिसमें कांग्रेस ने अपने प्रतिनिधि प्रतिद्वंदी दलों का सफाया करते हुए पाँच प्रांतों मद्रास सिक्सटी फाइव प्रतिशत मतों के साथ 215 में से वन फिफ्टी नाइन सीटें, बिहार में पचहत्तर परसेंट, वन फिफ्टी टू में अंठानवे सीटें, मध्य प्रांत और बरार में इकसठ प्रतिशत मतों के साथ 112 में से 60 सीटें, संयुक्त प्रांत में पैंसठ प्रतिशत मतों के साथ 228 में से एक सौ चौंतीस सीटें, उड़ीसा में सात प्रतिशत साठ में से छत्तीस सीटें में पूर्ण बहुमत प्राप्त किया। कांग्रेस बम्बई कांग्रेस बम्बई, असम, उत्तर पश्चिम प्रांत में सबसे बड़े दल के रूप में उभरी, लेकिन बंगाल, पंजाब और सिंध, ये याद रखेंगे, इसमें से कांग्रेस सबसे बड़े दल से वंचित रही। जुलाई 1937 में कांग्रेस ने छह प्रांतों मद्रास, संयुक्त प्रांत, मध्य प्रांत, बिहार, बम्बई और उड़ीसा में अपनी सरकारें गठित की थी। अब यहाँ पर नोट दिया है कि बम्बई में कांग्रेस को लगभग पूर्ण बहुमत यानी 56 प्रतिशत मतों से साथ 175 में से छियासी सीटें मिली थी। अयोध्या सिंह की पुस्तक में मुक्ति, भारत का मुक्ति संग्राम, तो यहाँ पे पुस्तकों से संबंधित कुछ पुस्तकों में अलग-अलग दी गई हैं, तो उस पर हमें ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। आगे हम बढ़ जाते हैं। प्रांतीय सरकारों का गठन निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत हुआ था? तो 1935, 1935 के अधिनियम के तहत कराए गए विधान चुनावों में किस राज्य में कांग्रेस ने पूर्ण बहुमत प्राप्त नहीं किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा बंगाल में। आगे देखते हैं वो कौन सा प्रांत था जहां 1937 में आम, आम निर्वाचन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को पूर्ण बहुमत प्राप्त नहीं हुआ था? तो आंसर हो जाएगा असम। यहाँ पर असम है, असम में नहीं मिला था। आगे देखते हैं 1937 के चुनावों में कांग्रेस द्वारा बहुमत प्राप्त प्रांतों की संख्या थी, तो पाँच थी, ये भी इम्पोर्टेंट है। आगे देखते हैं ब्रिटिश, ब्रिटिश भारत के निम्नलिखित प्रांतों पर विचार कीजिए और उन प्रांतों को पहचानिए जहां 1937 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का मंत्रिमंडल नहीं बना था। तो बंगाल में नहीं बना था यहाँ पर, तो यहाँ पर बंगाल हो जाएगा, बंगाल और पंजाब, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे देखते हैं वो है प्रांत जहाँ 1937 के आम चुनाव के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपनी सरकारें नहीं बनाई थी, तो नहीं बनाई थी वहाँ पर बंगाल, बंगाल में नहीं बनाई थी, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। जुलाई 1937 के दौरान छह प्रांतों में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने मंत्रिमंडल गठित किए थे। ये प्रांत थे मद्रास, बम्बई, मध्य प्रांत, उड़ीसा, बिहार, संयुक्त प्रांत। बाद में पश्चिमोत्तर प्रांत और असम में भी कांग्रेस ने अन्य सहयोगियों के साथ गठबंधन मंत्रिमंडल बनाए थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस एक प्रदेश में 1935 के अधिनियम के अंतर्गत कांग्रेस की मंत्री परिषद का गठन नहीं हुआ था? तो पंजाब यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, वर्ष 1937 के चुनावों में कितने प्रांतों में कांग्रेस का मंत्रिमंडल बना था? तो आंसर हो जाएगा छः। यहाँ पर बहुत ज़्यादा व्याख्या दी गई है, तो यहाँ पर देखते हैं, वैसे ऊपर भी इनकी सारी व्याख्या दी गई है तो इसको स्किप कर देते हैं, बहुत बड़ा वीडियो वैसे भी हो गया है। आगे देखते हैं, 1935 के अधिनियम के उपरांत 1937 में हुए चुनावों में गठित कांग्रेस मंत्रिमंडलों का कार्यकाल था, तो ये 28 माह था, 28 माह, ये याद रखेंगे। यहाँ पर व्याख्या देख लेते हैं। 1935 के अधिनियम के उपरांत वर्ष 1937 में हुए चुनावों में गठित कांग्रेस मंत्री मंत्रिमंडलों का कार्यकाल 28 माह था। जुलाई 1937 में के दौरान छह प्रांतों में उसने अपने मंत्रिमंडल गठित किए थे। ये प्रांत मद्रास, बम्बई, मध्य प्रांत, उड़ीसा, बिहार और संयुक्त प्रांत। बाद में पश्चिमोत्तर प्रांत और असम में भी कांग्रेस के मंत्रिमंडल बनाए गए। द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीयों की स्वीकृति के बगैर ब्रिटेन द्वारा भारत को शामिल किए जाने के विरोध में 22 अक्टूबर 1939 को कांग्रेस सभी कांग्रेस मंत्रिमंडलों ने त्यागपत्र दे दिया। कांग्रेसी मंत्रिमंडलों के त्यागपत्र देने की खुशी में जिन्ना और जिन्ना द्वारा भारत के सभी मुसलमानों से 22 दिसंबर दिन शुक्रवार 1939 के दिन मुक्ति दिवस मनाने का आह्वान किया था। तो कौन से दिन? शुक्रवार के दिन था 1939 को। आगे देखते हैं, 1937 में प्रांतों में मंत्रिमंडल के निर्माण के उपरांत कांग्रेस का शासन कितने महीने चला था? तो 28 महीने चला था। आगे देखते हैं, मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस मनाया था, तो 39 में मनाया था मुक्ति दिवस। आगे देखते हैं, अपनी कार्यकारिणी कमेटी में कांग्रेस ने भू स्वामित्व को समाप्त करने की नीति अपनाई थी, तो ये 37। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की कार्यकारिणी कमेटी वर्ष 1937 में भू स्वामित्व को समाप्त करने की नीति अपनाई गई। संयुक्त प्रांत और बिहार में कांग्रेस सरकारों द्वारा काश्तकारी बिल पारित किए गए। सभी कांग्रेस शासित प्रांतों में कृषकों को साहूकारों के चंगुल से बचाने तथा सिंचाई सुविधाओं को बेहतर बनाने का प्रयास किया गया था। अगला क्वेश्चन है, 1937 के चुनाव के पश्चात यूपी में गठित मंत्रिमंडल में किसको वित्त विभाग सौंपा गया था?
तो रफ़ी अहमद किदवई को सौंपा गया था। ये भी अच्छा क्वेश्चन है और नया है। वर्ष 1937 में संपन्न प्रांतीय विधानसभा चुनाव में यूपी संयुक्त प्रांत के कुल 228 में से 134 प्रांत स्थानों पर कांग्रेस को सफलता मिली थी। संयुक्त प्रांत में अकेले कांग्रेस ने अकेले ही सरकार बनाई थी। इस सरकार में प्रधानमंत्री गोविंद बल्लभ पंत और कानून न्याय मंत्री कैलाश नाथ काटजू थे, जबकि वित्त विभाग रफ़ी अहमद किदवई को सौंपा गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। कांग्रेस प्रशासित प्रदेशों में मुसलमानों की शिकायतों से संबंधित रिपोर्टों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर जो सही कूट दिया है, यहाँ एक दो तीन, यहाँ पर जो है पीरपुर रिपोर्ट और Sharif report, Muslim suffering under Congress rule, तो यहाँ पर तीनों चीज़ें सही हैं। तो यहाँ पर एक दो तीन जो है क्रम से हैं। यहाँ पर व्याख्या देखते हैं। कांग्रेस प्रशासित प्रदेशों में मुसलमानों की शिकायतों से संबंधित रिपोर्टों का कालक्रम इस प्रकार है। Pirpur report 1938, Sharif report मार्च 1939 एवं Fazlul Haq report Muslim suffering under Congress rule, तो ये 1939। तो स्टूडेंट आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं ना अगले वीडियो में, और कोशिश करूँगी एक कल तक ये सारा हमारा जो आधुनिक भारत है वो सारे क्वेश्चन समाप्त हो जाएं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।